So hello everyone, good morning दोस्तों, आप सभी का Nursing Education के इस यूट्यूब चैनल पर my self H R Chaudhary आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जी हां दोस्तों, आप सबने अच्छे तरीके से सभी ने दीपावली का जो पावन पर्व है वो मना लिया होगा। मैं उम्मीद करता हूं आगे भी दीपावली आपके लिए बहुत उम्मीदों वाली, बहुत अच्छी आए और आपका स्वास्थ्य और आपकी पढ़ाई लगातार एकदम तंदुरुस्त रहे, ताकि आप किसी न किसी Nursing officer भर्ती में आप अपना साकार सपना है वो कर पाएंगे। क्लियर चीज़। अब बात करेंगे, काफ़ी लंबे वक्त हो चुका है हमने वीडियोस आपके लिए नहीं लाए, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे सर दस बारह दिन हो गए कोई वीडियोस नहीं आया। तो ESIC vacancies के रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन यदि आपके पास है तो मैं दे दीजिएगा। तो इसके रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि हालांकि इस वैकेंसी को इंतज़ार करते हमें चार साल होने वाले हैं, लेकिन अभी तक इस भर्ती का, Nursing officer भर्ती का कोई notification नहीं आया। हालांकि इसका पुख्ता सबूत ये है कि Nursing officer के अलावा जो भी पद हैं, चाहे पैरामेडिकल के हो, चाहे डॉक्टर्स के हो, चाहे फार्मासिस्ट के हो, चाहे रेडियोग्राफर के हो, उन सभी की वैकेंसी हर एक डिस्ट्रिक्ट, हर सॉरी हर एक स्टेट में आ चुकी है। उनका notification भी मैंने अपने Nursing Education के टेलीग्राम चैनल पर चैनल पर भी आपको भेज दिया है। तो आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आए कि सर ये notification तो चलो आ गया, हमारी Nursing officer की भर्ती है वो उसका notification अब तक क्यों नहीं आया। तो वो एक अपने आप में बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इसलिए मैंने वीडियो लेके आया हूँ। तो दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि ESIC Nursing Officer की जो भर्ती है वो मार्च अप्रैल तक इसका notification आ सकता है। आपको पता है आ, इंडिया में अगले साल 2024 के अंदर इलेक्शन भी है, तो उससे पहले इस भर्ती का आना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आप निश्चित तौर पर यदि आप अपनी तैयारी कर रहे हैं तो उसको जल्दी से जल्दी कंटिन्यू करें, और यदि आपने कंटिन्यू यदि रख रहे हैं तो उसको अच्छे तरीके से रिवाइज़ करें, सारी चीज़ें आप क्लियर करें। आपके लिए वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है। और इस Nursing officer के अलावा बहुत सारी वैकेंसी आ चुकी है, उसका notification आपने अभी तक नहीं देखा है तो हमारे Nursing Education के टेलीग्राम पर चैनल पर प्रीवियसली पीडीएफ आप देखेंगे तो वहाँ पर वो आपको notification मिल जाएगा। अभी तो राजस्थान का भी notification है वो भी उसमें डाला गया, ठीक है। बाकी सिलेबस और एलिजिबिलिटी सैलरी वही रहेगी जो पहले रहती थी, कोई चेंजेस नहीं होने वाला है। क्लियर। तो निश्चित तौर पर आपके लिए भर्ती बहुत जल्द आएगी, आप अपनी तैयारी है वो कंटिन्यू करें, किसी भी बहकावे में नहीं आए। कोई कुछ लोग कुछ कहेंगे उसके चक्कर में आप नहीं पढ़ें कि भर्ती आएगी नहीं, ये नहीं वो नहीं, ऐसे तो आपको अपनी तैयारी कंटिन्यू रखना है। इसके अलावा नॉर्सेट का एग्ज़ाम भी अप्रैल के अंदर होने वाला है, तो आप अपनी जो कंटिन्यू है तैयारी रखें ज़रूर। और, और भी कोई आपको डाउट्स लगता है तो हमारे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट ज़रूर करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you so much. और टेलीग्राम यदि ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you so much.